नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का pk advance psycho YouTube channel पर। चर्चा करेंगे आज Dsssb 2023 की और ख़ासकर चर्चा करने वाले हैं दोस्तों prt के बारे में कि prt क्या है, किस तरह का इसका एग्जाम पैटर्न रहने वाला है, कितने पेपर होने वाले हैं, किस तरह से इसका ऋणात्मक अंकन होगा, इंटरव्यू होगा या नहीं होगा, कौन-कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए, यूट्यूब से पढ़ना चाहिए या कोई क्लास लेनी चाहिए या बुक्स, बुक्स पढ़ें तो कौन सी बुक्स पढ़ें, इन सारी चीज़ों की हम चर्चा करने वाले हैं। देखिए, देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम चर्चा कर लेते हैं कि जो इसका एग्ज़ाम पैटर्न है उसकी चर्चा करेंगे, साथ ही साथ में थोड़ा सा सिलेबस की भी चर्चा कर लेंगे। अ, उससे पहले हम एक बार इसके बारे में जान लें कि, अ, जो prt है इसकी योग्यताएँ क्या हैं। देखिए दोस्तों, prt अर्थात जो, अ, प्राइमरी टीचर है उनके लिए वैकेंसी है। Dsssb में काफ़ी सारी वैकेंसी निकली हुई है और यहाँ पर इस बार से ही आपको जो डीएलएड के विद्यार्थी हैं और बीएड दोनों के लिए इस एग्ज़ाम के लिए पात्र घोषित किया गया है। दोनों को देखते हैं कैसी कैसी इसकी क्वालिफिकेशंस हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले ये आवश्यक है कि आपको ट्वेल्थ पास होना चाहिए, ट्वेल्थ पास होना चाहिए और ट्वेल्थ में आपकी मिनिमम 50% मार्क्स आपके निश्चित रूप से होने चाहिए। साथ ही साथ में आपके सीटेट क्लियर हुआ होना चाहिए, सीटेट क्लियर होना चाहिए, सीटेट क्वालिफाई आप होने चाहिए। और सीटेट क्वाली होने के, क्वालिफाई होने के बाद में आपको ये भी पता है कि जनरल के लिए 90 अंक ज़रूरी हैं, एस टी एस सी के लिए 82 अंक ज़रूरी हैं। यहाँ अगर हम डिप्लोमा की बात करें तो आपको डीएलएड का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए या फिर आपके पास बीएड होनी चाहिए। सीटेट की बात करें तो सीटेट में एल वन आपके लिए बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। एल वन आपका कंपलसरी है, चाहे बीएड के विद्यार्थी हैं चाहे डीएलएड के विद्यार्थी हैं, दोनों के लिए एल वन की जो योग्यता है सीटेट पास होना चाहिए। ये तो एक सामान्य सी इसकी योग्यताएँ हैं, लेकिन हम इसकी चर्चा करें कि इसका जो सिलेबस और एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है, ये बड़ा महत्वपूर्ण है। देखिए दोस्तों, इसका जो एग्जाम पैटर्न है इसको दो पार्ट्स में विभाजित किया गया है। इसके दो पार्ट्स बनाए गए हैं, पेपर दो नहीं है, पार्ट्स दो हैं, एक तो ए है और एक बी पार्ट है। ध्यान रखना है आपको कि जो ए पार्ट है इसमें आपके 100 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। ए पार्ट में कितने प्रश्न पूछे जाएंगे? 100 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। और ये जो 100 प्रश्न होंगे ये आपके कितने अंक के होंगे दोस्तों? प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा, अर्थात कितने अंक हो गए आपके? 100 अंक हो गए। यहाँ बी पार्ट की बात करें तो बी पार्ट में भी आपसे कितने प्रश्न पूछे जाएंगे? बी पार्ट में भी आपसे 100 प्रश्न पूछे जाएंगे। और ये 100 प्रश्न कितने अंक के होंगे आपके? 100 प्रश्न 100 अंक के ही होंगे, अर्थात एक प्रश्न एक अंक का होगा।
इसमें ये ध्यान रख लेना है आपको कि ये जो 40% अंक यहाँ पर लाना आवश्यक है और यहाँ पर भी मित्रों 40% अंक लाना आवश्यक है। अगर आप ये 40% अंक नहीं ला पाए तो आपके इस पेपर का कोई वजूद नहीं रहेगा। अर्थात ये 40% आप नंबर लाने होंगे, 100 में से 40 क्वेश्चन आपको करने ही होंगे, तब जाकर आप इस पेपर की वैल्यू है, अन्यथा इस पेपर की वैल्यू नहीं है। कहने का मतलब ये है दोनों में मिनिमम जो क्वालिफाइंग क्वालिफाइंग जो मार्क्स रखे गए हैं वो हैं 40%। अब इन सौ सौ प्रश्नों में से किस किस तरह से प्रश्न आएंगे उसकी चर्चा मैं आपके सामने कर लेता हूं। देखिए दोस्तों, सबसे पहली वे बात बात करें कि सबसे पहले आपकी जनरल अवेयरनेस या फिर कह दूँ मैं जीएस कहते हैं, जनरल साइंस कहते हैं, है ना, सामान्य ज्ञान। इसके आपको पता है मित्रों, इसके 20 क्वेश्चंस आपके आने वाले हैं। कितने प्रश्न आने वाले हैं इसके? 20 प्रश्न आने वाले हैं। और जो 20 प्रश्न होंगे आपके कितने अंकों के होंगे? 20 अंक के होंगे। 20 प्रश्न कितने अंक के होंगे? 20 अंक के होंगे। दूसरा जो स्टेप आएगा आपका वो आएगा रीजनिंग का। रीजनिंग रीजनिंग के भी आपके मित्रों कितने प्रश्न होंगे? रीजनिंग के भी आपके 20 प्रश्न होंगे। और ये जो 20 प्रश्न होंगे ये कितने अंक के होंगे? ये 20 अंक के होंगे। 20 प्रश्न कितने अंक के होंगे? 20 अंक के होंगे। तीसरे की बात करें हम, तीसरा जो पार्ट आपके आने वाला है, पार्ट से मतलब तीसरा जो सब्जेक्ट इसमें आने वाला है वो आपसे मैथ्स के बारे में यहाँ से जानकारी पूछी जाएगी। और मैथ्स में भी सेम वही रहेगा, 20 प्रश्न यहाँ से पूछे जाएंगे। और ये 20 प्रश्नों का अंक भार होगा दोस्तों कितने? 20 अंक ही इसके अंक भार होंगे। अगला जो आपके पास विषय जो लैंग्वेज के रूप में आएगा वो आएगा आपका इंग्लिश। इंग्लिश के भी आपके मित्रों 20 प्रश्न होंगे। और ये जो 20 प्रश्न हैं ये भी कितने अंकों के होंगे? ये 20 प्रश्न भी आपके 20 अंक के निर्धारित होंगे। इसके बाद में पाँचवें की बात करें तो आपको हिंदी लैंग्वेज यहाँ पढ़नी पड़ेगी, हिंदी भी आपकी आएगी और ये 20 प्रश्न आपके होंगे। और ये जो 20 प्रश्न होंगे ये भी कितने अंकों के होंगे? ये भी 20 अंक के होंगे। कहने का मतलब है ये जो 100 अंक हैं ऊपर वाले पार्ट ए के, इसको इस तरह से पांच भागों में बांट दिया गया है। और ये भी आपको ध्यान रखना है कि पांचों में आपको 40% अंक लाना कंपलसरी है। अगर यहाँ पर आप 40% अंक नहीं ला पाए तो आपके जो बी पार्ट है उसको चेक ही नहीं किया जाएगा। आपको निश्चित रूप से विशेष रूप से ध्यान रखना है। एक चीज़ और ये ध्यान रखें कि इसमें आपके निश्चित रूप से नेगेटिव मार्किंग की जाएगी। जो नेगेटिव मार्किंग है वो भी आपकी इसमें होगी। अब ये नेगेटिव मार्किंग होगी कितनी, ये एक बड़ा विषय है, तो ध्यान रखना। नेगेटिव मार्किंग आपकी कितने अंक की होगी? एक बटा चार होगी। नेगेटिव मार्किंग कितनी होगी? एक बटा चार आपके नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर रखी गई है। तो ये तो था पार्ट वन, पार्ट वन। और अगर मैं पार्ट टू की बात करूँ, अर्थात ये पार्ट वन की चर्चा करी है अपने, किसकी चर्चा करी है? ये तो हमारा पार्ट फर्स्ट था।
कैसा पार्ट था? पार्ट फर्स्ट, अर्थात पार्ट ए की बात करें, जो आपका पार्ट बी आएगा उसे हम यहाँ देख लेते हैं। पार्ट बी, पार्ट बी में क्या होने वाला है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर पार्ट ए में कितने क्वेश्चन हो गए? सौ क्वेश्चन हो गए, लेकिन यहाँ पर पार्ट ए को भी कितने भागों में बांट दिया? पाँच भागों में। लेकिन पार्ट बी की बात करें, पार्ट बी में दोस्तों आपको ध्यान रखना है, इसमें भी कितने प्रश्न होंगे? वही सौ प्रश्न होंगे। कितने प्रश्न होंगे? सौ प्रश्न होंगे। और कितने अंकों के होंगे? वो सौ अंक के होंगे। कितने अंक के होंगे? सौ अंक के होंगे। अब यहाँ से ये जो सौ प्रश्न हैं ये आपके दोस्तों पेडागोजी से संबंधित होंगे। ये जो सौ प्रश्न किससे संबंधित होंगे? पेडागोजी से संबंधित होंगे, पेडागोजी से संबंधित होंगे। साथ में इसमें आपके मनोविज्ञान के प्रश्न भी शामिल हैं। देखिए दोस्तों, ये जो पेडागोजी है आपकी विभिन्न सब्जेक्ट्स से संबंधित आएगी। देखिए यहाँ पर कौन कौन सी सब्जेक्ट्स आपकी पूछी जा सकती है। एक तो आपको हिंदी की पेडागोजी देखनी होगी, आपको यहाँ पर जो मैथ्स है मैथ्स की पेडागोजी देखनी होगी, साइंस की पेडागोजी देखनी होगी, इंग्लिश की पेडागोजी आपको देखनी होगी, है ना। तो सामान्य जो आपके विषय जो इसमें चल रहे हैं डीएलएड में, उन सब की पेडागोजी देखनी होगी। साथ ही साथ में आपको ध्यान रखना साइकोलॉजी के प्रश्न भी देखने होंगे। साइकोलॉजी के प्रश्न भी आपसे यहाँ पूछे जाएंगे, लेकिन ज़्यादा वेटेज किसका रहेगा? पेडागोजी का रहेगा। पेडागोजी और साइकोलॉजी के टोटल मिलाकर कितने प्रश्न होंगे आपके? सौ प्रश्न होंगे पार्ट सेकंड में। यहाँ पर भी इन सौ प्रश्नों में भी आपके लिए दायरा रखा गया है कि चालीस प्रतिशत अंक आपके आने आवश्यक हैं। अगर आप इसमें चालीस ले आए और ऊपर वाले में चालीस आपके नहीं आए पार्ट ए में, तो भी आपकी जो मेहनत है वो बेकार हो जाएगी। इसलिए दोनों ही पार्ट में चालीस चालीस प्रतिशत अंक होने आवश्यक हैं और दोनों में ही नेगेटिव मार्किंग आपकी रहेगी, जो है आपकी एक बटे चार। इसके बाद में हम ये देखें कि थोड़ा सा यहाँ तो आपके समझ में आ रहा होगा ये जी ए जी जी के सॉरी जी ए और जी एस में क्या आने वाला है। तो दोस्तों आपके एक तो सामान्य, आपको सामान्य ज्ञान के बारे में इसमें पूछा जाएगा, साथ में आपको इसमें करंट जी के के चार प्रश्न भी आपको देखने को, चार या पांच प्रश्न आपको देखने को इसमें मिल सकते हैं, मिलेंगे ही निश्चित रूप से। तो इस तरह से आप इन चीज़ों को देखें। अभी हम बात करेंगे कि इन इन चीज़ों को कहाँ से हम पढ़ना, कहाँ से पढ़ना है। साथ में बता दूं आपको जो साइकोलॉजी है, आप साइकोलॉजी को आप इलेवंथ और ट्वेल्थ एन सी ई आर टी की जो इलेवंथ और ट्वेल्थ की जो बुक चल रही है वहाँ से आप इसको पढ़ें तो निश्चित रूप से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि यहाँ से आपसे एज इट इज़ आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ की साइकोलॉजी बुक आप ज़रूर पढ़ें। पेडागोजी अब तक आपने जो भी कुछ नोट्स बनाए हैं उनको पढ़ लें, और साथ ही साथ में आप वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का, अर्थात जो आपके ऑब्जेक्टिव प्रश्न हैं उनका ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास करें, जिससे आपका ये पेडागोजी वाला पार्ट है वो आपका मजबूत हो जाएगा। आपको जहाँ से जैसी भी किताबें आपको पास उपलब्ध हैं उनसे आप पढ़ लें। प्रश्न ये भी है एक कि सर ये जो इसकी तैयारी है prt की हम कहाँ से कैसे करें, तो मैं आपको बता दूं, आप तैयारी अगर आप बुक्स से करना चाहते हैं तो बुक्स से अच्छा तो कुछ है ही नहीं है। सबसे बेस्ट की बात करें तो बुक्स है ही है। कोचिंग और यूट्यूब से बात करें तो मैं मित्रों मेरा जहाँ तक मानना है कि हमें बिल्कुल इनका सहारा लेना चाहिए, लेकिन जैसे हम यूट्यूब का हम अगर सहारा लें, कोई किसी का ऐप का अगर हम सहारा लें तो मेरा मानना है कि दो या तीन घंटे की आप वीडियोज़ यहाँ से देख सकते हैं। बाकी आपको फोकस कहाँ पे रखना होगा, बुक्स पर आपको फोकस ज़्यादा रखना होगा। दो तीन घंटे मान लीजिए कोई बुक्स से नहीं पढ़ पाए तो दो तीन घंटे अपन वीडियोज़ को देखें और कंसेप्ट को समझ सकते हैं। उसके बाद में अगर बुक्स देखेंगे तो हमारे अच्छे से समझ में भी आएगी। इसलिए बुक्स पर ज़्यादा फोकस करें। यूट्यूब का भी सहारा लें, आपके पास कोई ऐप है उसका भी सहारा लें, कोई नोट्स है उसका भी सहारा लें, लेकिन ज़्यादा नहीं, आप वीडियोज़ दो तीन घंटे ही देखें। सीटेट को आपको पास करना क्वालिफाई था, क्वालिफाई अगर है तो ही आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। सीटेट की जो आपने तैयारी की है वो भी निश्चित रूप से यहाँ पर आपके बेहद काम में आने वाली है। तो निश्चित रूप से आप सीटेट की जो तैयारी है जो आपने की है उसको अनवरत जारी रखें और ऐसे कि ऐसे यहाँ पर अभी बहुत सारी चीज़ें आपके काम में आएंगी। दूसरा है कि सर इसमें एग्ज़ाम है जो कब होने वाली है, इसकी एग्ज़ाम कब होगी। एग्ज़ाम की बात करें कि इसकी जो एग्ज़ाम है वो कब होगी और कैसे, कहाँ किसके सेंटर आएंगे। देखिए दोस्तों, निश्चित रूप से इसकी जो संभावनाएं बनती हैं वो एग्ज़ाम की जुलाई के बाद की ही संभावना बनती है। अगस्त या सितंबर के आसपास इसकी संभावनाएं बनती हैं। तो जुलाई के बाद आपकी एग्ज़ाम निश्चित रूप से होने की संभावनाएं बन जाती हैं। लगभग आपके पास तीन चार महीने का समय तो है, आप उसमें अच्छे से तैयारी आप कर सकते हैं। सितंबर तक आपकी इसकी एग्ज़ाम हो सकती है। अगर बात करें इसकी एग्ज़ाम सिटी की, सर इसकी जो एग्ज़ाम सिटी है वो कहाँ पर होगी, तो मैं बता दूं आपको इसकी एग्ज़ाम आपको दिल्ली में ही देनी पड़ेगी। दिल्ली नोएडा के आसपास आपका सेंटर निश्चित रूप से इसका रखा जाएगा। बात करें हम इंटरव्यू की, तो इंटरव्यू दोस्तों इसमें आपका नहीं होगा, इसमें इंटरव्यू नहीं होगा, ये अब एक अच्छी बात है। लेकिन विशेष रूप से ये भी ध्यान रखें कि एग्जाम में आपके क्या रखी गई है, नेगेटिव मार्किंग आपकी यहाँ पर रखी गई है। तो इंटरव्यू तो नहीं है, लेकिन आपके पास क्या है, नेगेटिव मार्किंग है। तो ये सारी चीज़ें भी आपको विशेष रूप से ध्यान रखनी है। एग्जाम जुलाई अगस्त सितंबर के बीच में आपके होगा। एग्जाम सिटी आपका सेंटर दिल्ली या नोएडा में होगा। इंटरव्यू इसमें नहीं होगा। नेगेटिव नेगेटिव मार्किंग इसमें सौ प्रतिशत रहने वाली है। तो ये सारी जो जानकारी है दोस्तों वो हमने चर्चा करी है। तो अगर आपको थोड़ी सी भी जानकारी पसंद है, क्लास को लाइक अवश्य करें। और अगर आप पेडागोजी और साइकोलॉजी को पढ़ना चाहते हैं तो इस चैनल से जुड़ सकते हैं। पेडागोजी साइकोलॉजी के लिए चैनल निरंतर मेहनत करता है, तो आप यहाँ से भी आप थोड़ा सा लाभ ले सकते हैं। आप सभी ने इस क्लास को देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.